Hello friends, P S के kitchen में आप सबका स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी पोटैटो करी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है और बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे चार मैंने मीडियम साइज़ का आलू लिया है, इसको मैंने बॉयल करके लिया है। और यहाँ पे एक कप हरा मटर लिया है, टू टेबल स्पून यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है, एक कप दही है, एक टमाटर जिसका मैंने पेस्ट बना लिया है, एक अनियन लिया और एक अदरक का टुकड़ा और छः से सात लहसुन की कलियां लेके इसका भी पेस्ट बना लिया। और यहाँ पे मैंने कुछ मसाले लिए हैं, तो आधा टेबल स्पून यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधा टेबल स्पून गरम मसाला, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मटर जो है इसको हम हल्का सा बॉयल करेंगे। तो यहाँ पे पानी मैंने रख दिया था चढ़ा के, इसके अंदर ये मटर डाल देंगे और इसको थोड़ा सा हम बॉयल कर लेंगे। तो इसको इसी तरह से हम पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। तो जब तक मटर हमारा बॉयल हो रहा है तब तक हम ग्रेवी रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई मैंने रख दिया, टू टेबल स्पून इसके अंदर मैंने ऑयल डाला। अब इसके अंदर हम डालेंगे हल्दी पाउडर, उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे ये जो पेस्ट मैंने बना के रखा था इसी के अंदर डाल देंगे। उसके बाद इसको अच्छे से हम भून लेंगे। प्याज जो ये पेस्ट है, प्याज अदरक लहसुन का, इसका जब तक कच्चापन नहीं निकल जाता है और थोड़ा सा ये गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है तब तक इसको थोड़ा सा हम भून लेंगे। तो यहाँ पे प्याज का जो पेस्ट है वो भून गया है, कलर भी चेंज हो गया है इसका। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे ये टमाटर का पेस्ट, उसके बाद मसाले, तो ये गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद इसको मिला देंगे और इसको भी हम पाँच मिनट के लिए भून लेंगे। जो मैंने टमाटर और ये जो मसाले डाले हैं ये अच्छे से भून जाए तब तक के लिए इसे हम भून लेंगे। तो जब तक मसाला हमारा भून रहा है तब तक के लिए जो आलू है इसको हम कट कर लेंगे। इस तरह से इसके चार पीसेस हम करेंगे इस तरह से। इसी तरह से हम सारे आलू को कट कर लें। तो यहाँ पे मैंने आलू को कट कर लिया है और यहाँ पे मैंने मटर को भी पाँच मिनट के बाद निकाल लिया था। इस तरह से कुछ छन्नी में इसका पानी पूरा निकल गया है। तो चलिए अब देख लेते हैं करी जो हमारी बन रही है उसको। तो यहाँ पे मसाले भी हमारे अच्छे से भुन गए हैं, ये देखिए ऑयल भी सेपरेट हो गया है थोड़ा थोड़ा मसालों से। अब फ्लेम को हम बंद कर देंगे, फ्लेम को बंद कर देंगे। उसके बाद में ये जो दही है इसको इसी के अंदर हम डाल के और इसको कंटिन्यू चलाते हुए हमें इसको मिक्स करना है।
इसे कंटिन्यू हम फ्लेम को ऑफ करके चलाएंगे ताकि इससे क्या होगा कि हमारी जो दही है वो फटेगी नहीं और मसालों में अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। ध्यान रहे फ्लेम को हमें ऑफ करना है। तो इसको पाँच मिनट तक कंटिन्यू मैंने चलाते हुए इसको मिक्स किया है। अब फ्लेम को हम ऑन कर देंगे। तो यहाँ पे फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है और फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इसको इस तरह से मिक्स करेंगे। उसके बाद इसके अंदर अब ऐड कर देंगे मटर और ये जो आलू मैंने कट करके रखा है उसको भी मिक्स कर देंगे और इसको अच्छे से हम मिला देंगे। तो यहाँ पे मैंने मिला दिया है। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे सॉल्ट। तो ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। तो इसके अंदर मैंने ऐड किया हुआ है वन टेबल स्पून सॉल्ट और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने सब्जी को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे। तो इसके अंदर मैं गर्म पानी ऐड कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी सारी चीज़ें मतलब भुनी हुई हैं, तो गर्म पानी ऐड करेंगे इसके अंदर। आप अपने आवश्यकता के अनुसार डालें और इसको अच्छे से चला के और हम इसे पाँच से दस मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। तो पाँच से दस मिनट हो गया है, इसे हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर रही हैं और तो सब्ज़ी हमारी बनके रेडी हो चुकी है क्योंकि ऑलरेडी हमारा आलू और मटर बॉयल था। खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब इसके अंदर हम ऐड कर देंगे धनिया, ये हरा धनिया मिक्स कर देंगे और इसको चला देंगे। उसके बाद हाई फ्लेम पे इसको एक बार इसी तरह से हम दो तीन सेकंड के लिए ऐसे चलाते हुए हम पका लेंगे। उसके बाद इसको अब हम एक बाउल में सर्व कर लेंगे। तो इसे मैंने एक बाउल में सर्व कर लिया। पोटैटो करी हमारी बनके रेडी हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा ये यम्मी लग रहा है और खाने में भी है। इसे आप पूरी, पराठा, चपाती, राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही यम्मी लगता है। मेरी ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, thank you.